नमस्कार, आप देख रहे हैं hind bharat और मैं हूं आपके साथ अक्षरा आर्या। आगरा में धूनी लगाकर तप पर बैठे साधु Geetagiri maharaj. आगरा के जगनेगर गांव में स्थित वनखंडी आश्रम पर साधु Geetagiri maharaj लोक कल्याण के लिए 31 मई से धूना लगाकर तप पर बैठे हैं। तप के लिए खुले आसमान के नीचे चिलचिलाती धूप में भी अपने चारों तरफ कंडे सुलगा रखे हैं। महाराज के शिष्य गणेशानंद सरस्वती महाराज ने बताया कि बाबा यह तप लोगों को कोरोना से मुक्ति मिलने के उद्देश्य से कर रहे हैं। इस दौरान परिसर में गाइडलाइंस का पालन भी किया जा रहा है। आश्रम में महाराज के अलावा दो चार व्यक्ति ही रहते हैं। महिलाओं और बच्चे भी उनकी पूजा सेवा करने के लिए लगभग दोपहर दो बजे पहुंचते हैं। Geetagiri maharaj की यह पांचवी तपस्या है। इससे पहले भी वह इसी आश्रम पर तप पर बैठ चुके हैं। महाराज के शिष्य गणेशानंद सरस्वती महाराज ने बताया कि बाबा यह तप लोगों को कोरोना से मुक्ति मिलने के उद्देश्य से कर रहे हैं। इस खबर पर फिलहाल इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। आप देखते रहिए hind bharat.
देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें हमारा चैनल hind bharat और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।